नमस्कार दोस्तों दोस्तों भारत nuclear energy की टेक्नोलॉजी में एक बड़ा जंप, एक एडवांस्ड लीप लेने जा रहा है। इसके साथ वो टेक्नोलॉजी जो कि कमर्शियल स्केल में पूरी दुनिया में केवल रशिया के पास है, वो भारत में डिप्लॉय होने जा रहा है। एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड ने approval दे दिया है और अब बस कुछ महीनों में भारत का सबसे एडवांस, सबसे इंपॉर्टेंट न्यूक्लियर प्लांट स्टार्ट होने वाला है। दोस्तों इसके साथ वो टेक्नोलॉजी जो कि पूर्ण रूप से स्वदेशी तरीके से बनाई गई है, वो अब भारत में उसके जलवे दिखने वाले हैं और जल्द ही दुनिया को भी इस प्रकार के टेक्नोलॉजी को हम एक्सपोर्ट करेंगे। दोस्तों कमाल की बात जानते हैं क्या है, इस nuclear reactor में ये जितना फ्यूल कंज्यूम करेगा उससे अधिक बना देगा। यकीन नहीं होता? जी हाँ दोस्तों, न्यूक्लियर साइंस की दुनिया कुछ ऐसी ही है। तो ये कैसे काम करता है ये जानेंगे, साथ ही साथ जानेंगे क्यों ये इतना इंपॉर्टेंट है। दोस्तों भारत में सबसे ज्यादा अगर आप देखें तो दुनिया में थोरियम है, वो थोरियम हम इस्तेमाल कर पाएंगे, उसके तरफ अब हम अग्रसर हो चुके हैं। आप देख सकते हैं इस न्यूज की चर्चा सिर्फ भारत ही नहीं विदेश में भी हो रही है कि इंडिया बस कुछ महीने दूर है, ये न्यूक्लियर प्लांट जल्द ही स्टार्ट होने वाला है। दोस्तों हम जानेंगे कि आखिरकार इस पूरे की पूरी टेक्नोलॉजी में ऐसा कैसे हो रहा है कि फ्यूल जितना ये कंज्यूम करता है उससे अधिक बनाता है, उसकी क्या फंक्शनिंग है, साथ ही साथ थ्री स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम क्या है वो भी जानेंगे। पर इससे पहले आगे बढ़े, आप लोगों के लिए एक सवाल है, न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के लिए कितना परसेंट यूरेनियम एनरिचमेंट चाहिए, यूरेनियम कितना परसेंट एनरिच्ड होना चाहिए अगर आपको न्यूक्लियर बॉम्ब बनाना है? कमेंट में अपने जवाब जरूर डालें। तो दोस्तों यहाँ पे आइए देखते हैं सबसे पहले न्यूज में क्या है। न्यूज में अगर आप देखें तो इंडिया का जो atomic energy program है उसमें एक मेजर माइलस्टोन अचीव हुआ है। इंडिया का most advanced most complex nuclear reactor जो कि fast breeder reactor है, उसको रेगुलेटरी approval मिल चुका है। ये रिएक्टर अगर आप देखें तो Kalpakkam में है जो कि Tamil Nadu में है, चेन्नई के बिल्कुल करीब है। यहां पे अगर आप देखें तो अब इस रिएक्टर में approval के बाद nuclear fuel लोड होना शुरू हो जाएगा और अनुमति मिल गई है कि चेन रिएक्शन स्टार्ट कीजिए, बिजली बनाइए, साथ साथ साइंटिफिक पर्पस के लिए भी जो रिसर्च करना है वो इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों इससे पहले आपको आगे बढ़े मैं बता देता हूं दोस्तों, एक कमर्शियल स्केल पे बिजली इससे बनने वाली है। Fast breeder reactor है ये, ये यूनिक इसीलिए है क्योंकि ये जितना फ्यूल प्रोड्यूस करता है, जितना कंज्यूम करता है, उससे अधिक प्रोड्यूस कर देता है। अब ये बेसिक लॉजिक डिफाई करता है कि ऐसा कैसे हो सकता है। इस वजह से कई लोग इसको एंडलेस सोर्स ऑफ एनर्जी भी कहते हैं। हालांकि आपको बता देता हूं, कहीं ना कहीं इस प्रोसेस से बिजली बनाने की जो कीमत है वो बाकी nuclear reactor जितनी ही आ रही है, डिस्पाइट दी फैक्ट कि ये जितना फ्यूल कंज्यूम करता है उससे अधिक प्रोड्यूस कर देता है। कैसे वो काम होता है आपको बता देता हूं दोस्तों। यहां बता देता हूं कि इस प्रकार का टेस्ट रिएक्टर हमारे पास पिछले उनचालीस सालों से है, लेकिन अब इसको एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड के approval के बाद आप अगर देखें तो कमर्शियल स्केल पे हम डिप्लॉय करने जा रहे हैं। 500 मेगावाट एनर्जी बनेगी। याद रखिएगा ये sodium cooled prototype fast breeder reactor है, सोडियम कूल्ड है, ये याद रखना बड़ा आवश्यक है। अब दोस्तों इसमें अगर फास्ट नाम आप जो सुन रहे हैं, ऐसा नहीं है कुछ लोगों को लगता है कि तुरंत बन जाता है इसीलिए फास्ट है, बिल्कुल नहीं। फास्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें जो न्यूट्रॉन्स हैं, जो चेन रिएक्शन में न्यूट्रॉन बन रहे हैं, उनको अगर आप देखें तो मॉडरेटर के द्वारा स्लो डाउन नहीं करवाया जा रहा। इंस्टेड ऑफ दैट वो हाई एनर्जी फास्ट न्यूट्रॉन्स को एज इट इज हम यूज कर रहे हैं फर्दर चेन रिएक्शन कराने के लिए। दोस्तों यहाँ पे आपको बता देता हूं, इसको बनाने का काम भविनी ने किया है। ये एक पीएसयू है जो कि जो कि सरकारी कंपनी है, जो कि ये पूरा का पूरा इस प्रकार का nuclear reactor रिसर्च वाले बना रही है, जो कि थ्री स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम को अग्रसर कर रहा है। दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए, अगर आप देखें तो दुनिया में एकमात्र नेचुरली फिसाइल मटेरियल जो कि खुद चेन रिएक्शन करता है वो यूरेनियम होता है। अब यूरेनियम भी अगर आप देखें, जो नेचुरली यूरेनियम मिलता है उसमें 99.2% यूरेनियम 238 मास वाला, एटॉमिक मास वाला आइसोटोप होता है। 0.72% ही यूरेनियम 235 वाला आइसोटोप होता है जो नेचुरली फिसाइल होता है। U238 नेचुरली फिसाइल नहीं है, चेन रिएक्शन नहीं करता। अब दोस्तों अगर हमें इसे reactor के लिए, बिजली बनाने के लिए यूज करना है तो 3 से 4% तक यूरेनियम एनरिचमेंट हो जाना चाहिए, यानी U235 हमारे पास अवेलेबल होना चाहिए। लेकिन अगर आपको वेपन बनाना है तो जो पूरा का पूरा मिक्सचर है इस यूरेनियम का, उसमें से 90% U235 होना चाहिए, केवल 10% U238, उससे अधिक हो तो और भी बेहतर है। यहाँ पे दोस्तों ये जान लीजिए, ये जो एनरिचमेंट का प्रोसेस होता है, क्योंकि U238, U235 के प्रॉपर्टीज में अगर आप देखें फिजिकल प्रॉपर्टीज में बस एक अंतर यह है कि U23 जो 5 है, U235, वो नेचुरली फिसाइल है, यानी चेन रिएक्शन करता है। बाकी सारी प्रॉपर्टी सेम है। तो इनको सेपरेट कैसे किया जाए, तो सेपरेट करने के लिए इनके एटॉमिक मास में जो अंतर है उसको इस्तेमाल किया जाता है। सेंट्रीफ्यूज होता है जिसमें तेजी से इसे घुमाया जाता है। अब जब तेजी से घुमाते हैं तो जाहिर सी बात है इन पे जो फोर्स लग रहा है मास के अनुसार लगता है तो वो अलग लगेगा, तो दोनों के दोनों सेपरेट हो जाते हैं और उस वक्त हम U235 को निकाल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एक बात समझिए, इसके सिवा प्लूटोनियम भी नेचुरली फिसाइल हो, फिसाइल होता है, लेकिन वो नेचुरली अवेलेबल नहीं होता। थोरियम आपने सुना होगा, वो अगर आप देखें तो वो भी नेचुरली फिसाइल नहीं है, यानी कि वो चेन रिएक्शन नहीं कर सकता। केवल U235 naturally chain reaction करता है। अब जरा यहाँ पे देखिए इंडिया के थ्री स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम में क्या हो रहा है। Stage one normal nuclear reactor जो हमने देखा है, प्रेशराइज्ड हैवी वाटर reactor होता है, इसमें हम नेचुरल यूरेनियम डालते हैं, reactor ग्रेड के लिए थोड़ा एनरिच कर देते हैं 3 से 4% तक, और उसके बाद अगर आप देखें तो हमको बिजली मिलती है, चेन रिएक्शन होता है, और हमको डिप्लीटेड यूरेनियम और प्लूटोनियम मिलता है। अब यूजुअली क्या होता है, इस डिप्लीटेड यूरेनियम को हमको किसी माइंस वगैरह में दबा के अंदर रखना पड़ता है कि लोगों के पहुंच तक ना आ जाए, अदरवाइज ग्राउंड वाटर कंटेमिनेट हो सकता है, लोगों तक पहुंच गया तो कहीं ना कहीं इससे अगर आप देखें तो न्यूक्लियर हैजार्ड है। तो अब दोस्तों ये सब माइन वगैरह में इसको संभाल के, है ना, इसको छुपा के कहीं लोगों से दूर रख के इसको दफन करने की आवश्यकता नहीं। अब क्या करते हैं हम स्टेज टू में, यही डिप्लीटेड यूरेनियम, यही प्लूटोनियम जो साधारण nuclear reactor से निकल रहा है, वो इस हम plutonium fuelled fast breeder reactor में डाल देते हैं। अब दोस्तों इसमें क्या होता है स्टेज टू में, इसमें हम प्लूटोनियम नेचुरल यूरेनियम डालते हैं और इसके साथ अगर आप देखें तो प्लूटोनियम क्या करता है, वो खुद एक चेन रिएक्शन करता है, क्योंकि जैसा मैंने बताया वो फिसाइल है। जो प्लूटोनियम टूटता है तो वो एनर्जी जनरेट करता है, और इसके साथ साथ क्योंकि हमने इसमें यूरेनियम 238 भी डाला था, याद है ना, U two three eight ninety nine point two percent naturally available होता है यूरेनियम में, जो कि कुछ काम का नहीं हमको लगता है। वही यू टू थ्री एट अब जब चेन रिएक्शन में प्लूटोनियम के साथ जब न्यूट्रॉन निकलता है तो वही यू थ्री एट उस दौरान अगर आप देखें तो इसका रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन होता है और ये प्लूटोनियम 239 में तब्दील हो जाता है। तो आपने देखा प्लूटोनियम 239 डाला हमने, वो एनर्जी बनाया, न्यूट्रॉन बनाया, यू टू थ्री एट और प्लूटोनियम बना दिया। इसके साथ अगर आप देखें तो इसलिए इसको हम कहते हैं Breeder reactor. ब्रीड का मतलब पैदा होना, प्लूटोनियम डाला, ये और प्लूटोनियम प्रोड्यूस कर करके हमको दे रहा है, और वो और प्लूटोनियम और चेन रिएक्शन करेगा और और न्यूट्रॉन निकलेंगे, फास्ट न्यूट्रॉन है, इनको स्लो डाउन नहीं करेंगे, वो इस U three, U, U two three eight के साथ रिएक्ट करेगा। रिएक्ट कहना गलत होगा, बेसिकली न्यूक्लियर टर्म्स में अगर आप देखें तो उसको फर्दर वो रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन होगा और, और प्लूटोनियम 239 बनाएगा। तो इस प्रकार से ये Fast Breeder Reactor काम करता है। इसलिए हम इसमें डिप्लीटेड यूरेनियम, जो कि अगर आप देखें तो यू टू थ्री एट है, वो मिला देते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद क्या करेंगे, जब सफिशिएंट अमाउंट में चेन रिएक्शन हो गया, क्रिटिकल लेवल्स के ऊपर हो गया, तब इसमें हम ऊपर से थोरियम डाल देंगे। थोरियम डाल देंगे। थोरियम याद कीजिए दोस्तों क्या है, 232, नेचुरली क्या है, फिसाइल नहीं है, लेकिन जब ये यूरेनियम थोरियम 232 पे जब इस प्रकार से फास्ट न्यूट्रॉन्स पड़ेंगे तो वो फर्दर उसका ट्रांसम्यूटेशन होता है यू टू थ्री थ्री में वो तब्दील हो जाएगा। ये यू टू थ्री थ्री नेचुरली नहीं मिलता, लेकिन इसको हमने क्या किया, लैब में बना दिया, और अब ये यू टू थ्री थ्री जैसे कि यू टू थ्री फाइव, याद है दोस्तों 0.72% वाला जो कि बॉम्ब बनाते हैं जिससे, तो वो यू टू थ्री फाइव जैसे कि नेचुरली फिसाइल है, वैसे ही ये यू टू थ्री थ्री आर्टिफिशियली हमने बनाया, लेकिन वैसा ही फिसाइल है, यानी ये और चेन रिएक्शन कर सकता है। तो उसके साथ स्टेज थ्री में हम क्या करते हैं, ये यू टू थ्री थ्री डालते हैं और उसके साथ साथ वो चेन रिएक्शन करता है, थोरियम मिलाते जाते हैं, वो थोरियम और यू टू थ्री थ्री बनाता जाता है, बनाता जाता है, और इसके साथ स्टेज थ्री में हमको मिल जाएगा अनंत भंडार एनर्जी का।
अब आप समझ रहे हैं क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, तो उम्मीद करता हूं सारे टर्म्स आपको क्लियर हो गए। तो जरा सिग्निफिकेंस समझिए। देखिए, इसके साथ हम प्लूटोनियम को यूज करेंगे nuclear fuel के लिए और इसके साथ थोरियम के दरवाजे अब खुल रहे हैं। इंडिया के पास यूरेनियम तो लिमिटेड है, प्लूटोनियम तो केवल लैब में बनता है, एटॉमिक प्लांट्स ही जनरेट करते हैं। नेचुरल प्लूटोनियम अगर आप देखें तो सिग्निफिकेंट क्वांटिटीज में दुनिया में नहीं उपलब्ध है, नेचुरली नहीं मिलता। लेकिन थोरियम तो भारत के पास बहुतायत में है। अगर आप देखें तो इंडिया के पास दुनिया का लार्जेस्ट शेयर है थोरियम का। आप देख सकते हैं जो पूरा का पूरा ईस्टर्न कोस्ट है, तमिलनाडु से लेके आंध्रा से लेके ओडिशा तक, समुद्र के तट पे अगर आप देखें तो ये प्लेसर डिपॉजिट्स के फॉर्म में थोरियम हमको मिलता है। अन्य मिनरल है जिसके साथ ये हमको थोरियम मिलता है। तो थोरियम हमको बहुत ज्यादा हमारे पास है और अगर हमने स्टेज टू जो कि सबसे क्रिटिकल स्टेज है ये मास्टर कर लिया तो स्टेज थ्री तो जैसे स्टेज वन काम कर रहा है कुछ वैसे ही काम करने वाला है। तो उसके बाद स्टेज थ्री का लीप तुरंत हो जाएगा, जल्द ही हो जाएगा। और इसके साथ अगर आप देखें तो हम बहुत तेजी से थोरियम को अपने एनर्जी के लिए यूज कर पाएंगे। कहा जा रहा है दोस्तों ये अक्षय पात्रा होने वाला है एनर्जी का। अक्षय पात्रा क्या है? ये वो पात्रा है वो जिसमें अगर आप देखें तो खाना कभी खत्म नहीं होता, खाना निकालते जाओ निकलता जाएगा निकलता जाएगा। वैसे ही ये एनर्जी के लिए अक्षय पात्रा होगा क्योंकि भारत के पास थोरियम बहुतायत में है और स्टेज थ्री में हम U two three three fuelled breeders करेंगे जिसमें थोरियम डालेंगे यू टू थ्री थ्री बनेगा और वो बिजली बनाता जाएगा, और थोरियम डालेंगे और यू टू थ्री थ्री बनेगा और इसके साथ अनंत एनर्जी हमारे पास आती रहेगी। दोस्तों यहाँ पे ये टेक्नोलॉजी लीप है क्योंकि ये आत्मनिर्भर भारत के अंदर बन रहा है। इसका डिजाइन, इसका कंस्ट्रक्शन भविनी ने किया है, प्राइवेट सेक्टर से मदद लिया है। दो सौ इंडियन इंडस्ट्रीज जिसमें एमएसएमई भी हैं, उन सब के मदद से ये बन रहा है। इंडिया दोस्तों रशिया के बाद दूसरा देश होने जा रहा है जो fast breeder reactor को कमर्शियल स्केल पे, लैबोरेटरीज में बहुत हैं लेकिन कमर्शियल स्केल पे हम इस्तेमाल करेंगे। इसके साथ अगर आप देखें तो एनवायरमेंट के लिए भी बहुत बेनिफिशियल है क्योंकि स्टेज वन में जो हमारे nuclear reactors हैं वो इतना सारा डिप्लीटेड यूरेनियम प्लूटोनियम जनरेट कर रहे हैं। प्लूटोनियम को तो चलो हम बॉम्ब वगैरह बनाने में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बाकी डिप्लीटेड यूरेनियम को जमा करना पड़ता है, मतलब लोगों से दूर रखना पड़ता है, तो अब उसकी आवश्यकता नहीं है। वो depleted uranium plutonium fuelled fast breeder reactor में यूज हो जाएगा और इसके साथ पोल्यूशन भी काफी हद तक हम कंट्रोल कर पाएंगे। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। उम्मीद करता हूं आपको इसकी फंक्शनिंग समझ आई होगी। लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। एक जरूरी अनाउंसमेंट है, पंद्रह महीने की UPSC CSE Subscription आपको मिल रही है केवल उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। आप देख सकते हैं KC10 कोड का इस्तेमाल करें, इसका फायदा उठाएं। क्वालिटी एजुकेशन सत्तर से अधिक सिलेक्शन है, वही सिलेक्शन आपको यहाँ पर मिल रहा है इसी एजुकेटर्स के द्वारा हम जो पढ़ा रहे हैं उसी कंटेंट से। तो मेक श्योर आप इसका फायदा उठाएं। इसके सिवा दोस्तों कल से एक बैच स्टार्ट हो रहा है मेरा करंट अफेयर्स का, Prelims और मेंस दोनों के इंक्लूड करके मैं होलिस्टिक तरीके से पढ़ा रहा हूं। आपके लिए करंट अफेयर्स की सारी रिक्वायरमेंट्स यहां पे खत्म हो रही हैं। आपको हफ्ते में मैं दो को दो क्लास लूंगा, चार घंटे इन टोटल पढ़ाऊंगा, आपको और कुछ नहीं करना, कोई अखबार नहीं, कुछ नहीं, सब कुछ यहाँ पे आपको उपलब्ध होने वाला है। बड़े ही कंडेंस्ड तरीके से नोट्स भी बनते जाएंगे, आपको कुछ भी नहीं करना। मेक श्योर इसमें एनरोल कर लें। बाकी दोस्तों अगर आप प्लस आइकनिक सब्सक्रिप्शन है आपके पास तो आपके लिए तो ये फ्री होने वाला है, अदरवाइज आपको अवेलेबल भी है बड़े ही अफोर्डेबल कीमत पर। यूज द कोड KC10। बाकी दोस्तों हमारे बहुत सारे बैचेस हैं जो कि आप देख सकते हैं जुलाई इकतीस से स्टार्ट हुए हैं। मेक श्योर आप इसका हिस्सा बन जाएं। और अन्य बैचेस भी हैं जो कि लाइव हो चुके हैं, इंग्लिश में है, इंग्लिश में है, हिंदी में है। आइकनिक सब्सक्रिप्शन अगर आपने ले लिया तो वन स्टॉप सोल्यूशन है, सब कुछ यहाँ पर मिलता है। ऑफलाइन क्लास में जो पढ़ाते हैं उसकी रिकॉर्डिंग भी मिलती है। बाकी जुलाई ऑप्शनल बैचेस भी हमारे स्टार्ट हो रहे हैं, मेक श्योर आप इनका फायदा अवश्य उठाएं।